हाँ जी मेरे CMA inter के प्यारे भाई और बहनों, उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में, that is Arjun Chhabra tutorial. दोस्तों की जैसा कि आप सब जानते हैं, हम पिछले कुछ दिनों से लगातार CMA inter law दिसंबर 24 के लिए एग्जाम ओरिएंटेड MARATHON की सीरीज चला रहे हैं, जिसमें हमने पूरा कमर्शियल लॉ कवर कर लिया है, पूरा का पूरा एथिक्स कवर कर लिया है, पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल लॉ कवर कर लिया है। इवन CORPORATE LAW के अंदर डायरेक्टर और जो एडिशनल टॉपिक्स आए हैं section 143, 134, 177, rights of share holder, operational and financial controller, auditors report, ये सारी चीजें हमारी एग्जाम ओरिएंटेड MARATHON सीरीज में ऑलरेडी हो रखी है। अगर किसी ने अब तक नहीं देखा है, लाइव सेक्शन में जाके आप उसको देख सकते हो। इस वीडियो के अंदर जैसा कि आप थंबनेल और टाइटल देख के समझ गए होंगे, हम SUPER 30 IMPORTANT QUESTION के बारे से बात करने वाले हैं। अभी SUPER 30 IMPORTANT QUESTION किसके हैं तो मैं बताना चाहता हूं दोस्तों, हमने कमर्शियल लॉ कर लिया सर, डन, बिल्कुल इसमें कुछ भी नहीं छोड़ा, पूरे हो गए। इसमें हमने एथिक्स पूरा कर लिया सर, ये भी हो गया। सर हमने डायरेक्टर भी कर लिया, ये भी हो गया। 143, 134, 177, राइट्स ऑफ शेयर होल्डर, आपका केएमपी वाला topic, operational control, financial controller, ये सब हो गया। हमारा जो टॉपिक बच रहा है वो बच रहा है सिर्फ और सिर्फ कौन सा वाला, CORPORATE LAW। Even industrial law भी हमारा हो गया। कल ही हमने कोड ऑन वेजेस 2019 का उस पर लेक्चर खत्म किया। अब जो बचता है CORPORATE LAW का, तो CORPORATE LAW में मेरे लाल तीन हिस्से हैं। पहला हिस्सा आता है जो चैप्टर नंबर 1 से लेके चैप्टर नंबर 7 कवर करता है। दूसरा हिस्सा आता है आपका डायरेक्टर वाला जो अपना ऑलरेडी हो चुका है। तीसरा आता है सेक्शन नंबर 134, 143, 177, rights of share holder, KMP, official controller, ये ऑपरेशनल कंट्रोलर और फाइनेंशियल कंट्रोलर। तो हमारा ये भी हो चुका है पूरा, हमारा ये भी हो चुका है पूरा। हमारा जो रिमेनिंग पोर्शन था वो था चैप्टर नंबर 1 से लेके चैप्टर नंबर 7, जिसके रिगार्डिंग इसी वीडियो में मैं आपको बात बता रहा हूं और इसके ही संबंध में मैंने आपको SUPER 30 IMPORTANT QUESTION के बारे से बताना है। तो मेरे यारो, जब मैं आपके लिए रिसर्च कर रहा था, मैंने कल भी आपको ये बात बताई है, मैं वापस से आपके लिए बता रहा हूं कि मैं जब रिसर्च करता हूं मैं बाल की खाल उखाड़ के निकालता हूं। ये मेरा रिसर्च पेपर है जो मैं कल भी बोला था, मैं आज भी बोल रहा हूं। आमतौर पर मैं ये रिसर्च पेपर किसी को दिखाता नहीं हूं, ये मेरी खुद की कुछ पर्सनल चीजें होती है जिससे मैं एनालाइज कर पाता हूं, इंस्टीट्यूट की साइकोलॉजी समझ पाता हूं कि वो कौन सा क्वेश्चन बना सकते हैं, कौन सा क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे हुए हैं तो आगे क्या पूछ सकते हैं, सो ऑन। <clears throat> दोस्तों जो हमने जून 2024 पे एक MARATHON लिया था SUPER 30 के लिए, CORPORATE LAW के लिए, तो उस पे जो मैंने नोट्स दिए थे आपको, मैं आपको दिखाना चाहता हूं उस नोट्स को भी। ये उसके नोट्स हैं। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं कि मेरे रिसर्च पेपर, अगर आप रिसर्च पेपर में देखोगे तो रीसेंट एग्जामिनेशन के क्वेश्चन तो इसमें दिए वही हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे इसमें जून 17 के भी क्वेश्चन है, जून 17 के भी क्वेश्चन दिखेंगे आपको इसमें। इसमें आपको जून 2016 के एमटीपी भी दिखेंगे, जून 2022 की भी चीजें दिखेगी।
और सो ऑन, यानी कि दिसंबर 21, दिसंबर, यानी कि मैं कोई भी क्वेश्चन आपका छोड़ता नहीं हूं, मैं पूरे क्वेश्चन को एनालाइज करता हूं। ऐसा नहीं कि इसको तो 5 अटेम्प्ट हो गए, इसको इंस्टीट्यूट क्या पूछेगा। दिसंबर 29 के, जून, जून 19 के, यहां पे भी जून 19 के, दिसंबर 18 एंड सो ऑन। ऐसा नहीं कि इसको पूरा का पूरा उठा के मैं आपको कॉपी पेस्ट कर देता हूं कि हाँ इसको पढ़ लेना, नहीं। मैं इसके बेसिस पे इंस्टीट्यूट का एक पैटर्न समझने की कोशिश करता हूं, इंस्टीट्यूट की साइकोलॉजी समझने की कोशिश करता हूं, इंस्टीट्यूट आपसे क्या चाहता है ये समझने की कोशिश करता हूं, और उसके बाद मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देता हूं कि यार ये तो इंस्टीट्यूट के पूछे हुए, ये क्वेश्चन मुझे लग रहा है इंस्टीट्यूट अभी तक नहीं पूछा लेकिन पूछ सकता है। अब ये वाला जो सवाल अगर आप देखोगे जो जून 24 पे 7 मार्क्स का पूछा हुआ था, इसके लिए हमने जो जून 24 पे एग्जाम ओरिएंटेड MARATHON कंडक्ट किए थे, आप देख पा रहे होगे ये उसी का नोट्स है, कॉर्पोरेट लॉ का चैप्टर 1 से लेके 7 तक। आपको हर क्वेश्चन में दिखेगा सोर्स, आरटीपी दिसंबर 18 में, ये दिसंबर 17, जून 24, हर में लगेगा, हर जगह जहां जहां इंस्टीट्यूट ने पूछ रखा है वो आपको रेलेवेंसी वहां पे मिलेगी। बट अगर आप देखेंगे ये चैप्टर नंबर 4 है शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर, यहां पे देखो मैंने legal provision with respect to debenture section number 71, ये आज तक इंस्टीट्यूट ने नहीं पूछा था, जून 24 में पहली बार इंस्टीट्यूट ने इसको पूछा था। बट जब हमने तब एग्जाम ओरिएंटेड MARATHON किया था जून 24 के लिए, तब जब SUPER 30 का क्वेश्चन किया था उसमें ये नोट्स इस्तेमाल हुए थे और उसमें मैंने ये डाल रखा था। मैं ऐसे ही आपको नहीं बोलता हूं कि मैं इतनी गारंटी आपको दे सकता हूं कि आप जो भी क्वेश्चन मेन एग्जामिनेशन में देखेंगे वो ऑलरेडी आपका देखा हुआ होगा, पढ़ा हुआ होगा, बट आपको मैं ये अश्योरेंस नहीं दे सकता कि आप इस MARATHON को देख के पास हो जाओगे। क्यों? हो सकता है कहीं और से आपने क्लास की हो, सेल्फ लिखा हो, तो जब तक आपकी कलम वहां पे प्रॉपरली इसको एक्सप्रेस नहीं करेगी तब तक शायद चीजें 19-20 हो सकती है। बट हाँ, इतनी अश्योरेंस है कि मेरे MARATHON और मेरे मटेरियल से आप एक बार पढ़ के गए, आपको सारी चीजें ऐसे लगेगा ये तो मैं पढ़ा हुआ हूं, एक भी चीजें आपको इधर उधर नहीं लगेगी यार इसको कभी देखा नहीं, कभी सुना नहीं। तो ये जून 24 के कॉर्पोरेट लॉ के चैप्टर नंबर 1 से लेके 7 वाले, अ, 1 से लेके 7 तक के नोट्स है, जिससे मैंने SUPER 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया था जून 24 में। और ये क्वेश्चन, ये वाला टॉपिक मैंने डाल के रखा था कि इसको पूछ सकता है, और इंस्टीट्यूट ने इसको जून 24 में पहली बार पूछा है कि बताइए क्या-क्या कंडीशन अगर आपको सिक्योर्ड डिबेंचर इशू करना, और पूरी चीजें देखो यहाँ पे मैंने सिक्योर्ड डिबेंचर के बारे से ही बताई हुई, देखो इशू ऑफ सिक्योर्ड डिबेंचर, और इतना ही बताया, देखो इतना ही, बस इतना, यानी कि 71 तो बहुत बड़ा है, उतना ही आपको इसके अंदर दिया जितना आपको इंस्टीट्यूट मेरे को लग रहा था पूछेगा, तो इतना ही आपको दिया और इतना आपको इंस्टीट्यूट ने पूछा है, नहीं तो 71 बहुत बड़ा है। तो मुझे मेरे अनुभव से जितनी चीजें अच्छी लगती है वो उतनी ही मैं डालता हूं कि यार यही पूछ सकता है, वही डाला और वही आया।
इससे मेरा बताने का उद्देश्य ये है कि इसके अलावा ये जो रेड वाला है जो जून 24 में आया था, इसके अलावा और कोई भी इंस्टीट्यूट ने अपने मॉडल क्वेश्चन पेपर में, अपने, अपने पोस्टल टेस्ट पेपर में, अपने पिछले किसी मेन एग्जामिनेशन पेपर में कभी ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जो हमने इस नोट्स के अंदर कवर नहीं किया है। तो मैं बताना चाहता हूं मेरे प्यारे भाई और बहनों, ये सारी चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जून 24 का जो MARATHON है वो आज भी दिसंबर 24 के लिए इक्वली रेलिवेंट है, क्योंकि मैं एक कदम आगे ही चल रहा था, आपने ऑलरेडी देख लिया। बहुत रिसर्च करके बाल की खाल उखाड़ के अपने दिमाग को खपा के मैं क्वेश्चन उसमें डालता हूं। आज भी वो 110% इक्वली आपके लिए रेलिवेंट है। इसका मतलब सर उसका हम अलग से दिसंबर 24 के लिए एग्जाम ओरिएंटेड MARATHON नहीं लेने वाले हैं, क्योंकि उसका कोई एफर्ट्स डालने का, एनर्जी डालने का कोई आउटपुट नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं इन्हीं क्वेश्चंस को दोबारा कराऊंगा जो मैंने नोट्स दिया हुआ है, और जो ऑलरेडी जून 24 में पूछ लिया डिबेंचर वाला तो बाय डिफॉल्ट कवर है, यानी कि मैं वापस आऊंगा और इन्हीं नोट्स को इस्तेमाल करूंगा और वही क्वेश्चन कराऊंगा जो ऑलरेडी मैंने किया हुआ है, क्योंकि मैं और कौन सा क्वेश्चन डालूं, मैंने सारी चीजें अपनी डाल रखी। ये नहीं कि सर डिबेंचर वाला बस और नहीं है, और भी इसमें क्वेश्चन डले हुए हैं जो मुझे लगता है आपके एग्जाम के लिए रेलिवेंट है। तो ऑलरेडी जून 24 का जब मैंने MARATHON और ये मटेरियल बनाया था, मैं दो कदम आगे सोच के ही था। तो जब मैंने रिसर्च किया, देखा कि कौन से नए क्वेश्चन आपको करवा सकता हूं, तो मैंने पाया यार कि और कोई नया क्वेश्चन है ही नहीं, यानी कि यही नोट्स मेरे को इस्तेमाल करना है और वही क्वेश्चन कराने हैं। तो भाई सेम चीज सेम नोट्स अगर करानी तो इससे अच्छा आप जून 24 वाली वीडियो देख लो भाई, वो तो पूरी कवर हो जाएगी। वो जून 24 वाली वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल देता हूं, और साथ साथ में ये जो नोट्स है, ये जो नोट्स है मैं आपके अभी नया वाला जो फोल्डर चल रहा है ना उसमें डाल दूंगा। अब जो नया बच्चा आएगा बोलेगा अरे सर नया वाला फोल्डर पुराना ये क्या है सर हमको बताओ। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नए वाले बच्चों को एक PDF मिलेगी, नए वाले बच्चे यानी कि जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, PDF मिलेगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उस PDF में स्टेप्स दिए हुए कि भाई नोट्स कैसे प्राप्त करना है, कौन से लिंक को क्लिक करना है, क्या स्टेप है। कृपा करके 5 मिनट निकाल के देख लेना, आपको पता चल जाएगा। तो मेरे प्यारे ये वाले जो नोट्स हैं अगर आपके पास नहीं होंगे तो जो नया फोल्डर है हमारा, जो नया ऐप के अंदर ये जो चीजें चल रही जिसमें अब अभी नए वाले नोट्स डाल रहे हैं दिसंबर 24 के लिए, ये नोट्स को भी मैं वहीं डाल दूंगा, तो नोट्स आपको वहां मिल जाएंगे। रही बात वीडियो की कि वीडियो आपको कहां मिलेगा, तो मैं आपको वीडियो भी बता देता हूं कि आप वीडियो कहां जाके देख सकते हो। जस्ट अ मोमेंट मेरे प्यारे, ये मैं आपके सामने खोलता हूं अपना यूट्यूब चैनल। मैं गया अपने यूट्यूब चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे मैं गया लाइव में। जस्ट अ मोमेंट दोस्तों, हाँ जी, तो दोस्तों ये Arjun Chhabra Tutorial का मैंने लाइव सेक्शन निकाल के रखा हुआ है। लाइव सेक्शन में आप जाओगे, वैसे तो देखो मैं वीडियो इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, लेकिन जस्ट एक बार आपको दिखा रहा हूं कि आपको भी आइडिया हो जाए। तो जैसे ही आप यहां पे नीचे आएंगे तो लगभग लगभग हमने देखिएगा लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो हम ये देखिए, ये वीडियो जो आपको इस लाइन पे दिख रहा होगा, थर्ड वाला, ये ये वाला, उसके बाजू वाला, ठीक है। CMA inter law जून 24 SUPER 30 IMPORTANT QUESTION MARATHON, 5 महीने पुराना वीडियो, 19,000 के उसमें व्यूज है। यही वाला वीडियो आपको रेलिवेंट रहेगा, मैं एक बार दिखा भी देता हूं आपको। जस्ट अ मोमेंट दोस्तों, जस्ट अ मोमेंट, थोड़ी सी एड्स आ रही हैं, इन एड्स को मैं हटा देता हूं। Just a moment, just a moment. हाँ जी दोस्तों, तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये वाला वीडियो है ये, जिसमें मैं ग्रीन कलर की शर्ट पहना हुआ हूं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो की लिंक भी डाल दूंगा। तो यही आपके लिए जो आपका बचा हुआ पोर्शन है चैप्टर 1 से लेके चैप्टर 7, यही रेलिवेंट रहेगा और वही नोट्स रहेंगे। मैं उम्मीद करता हूं आपको मेरे सारे कम्युनिकेशन क्लियर है। तो हमारी बस ये एक ही चीज बची थी, कॉर्पोरेट लॉ का ये वाला पोर्शन जो आपको यहां से देखना है, क्योंकि अब इस पे कोई बदलाव नहीं है। जो मैंने देखा आपको बताया। अगर उसको अगर अपन लेते भी है तो इसका कोई नया आउटपुट नहीं आएगा, क्योंकि मुझे सेम नोट्स और सेम वीडियो से पढ़ाना है, ठीक है, यानी कि सेम क्वेश्चन से पढ़ाना है। ये हो गया। अब अपने पास बचता है दोस्तों हमारा एमसीक्यू। एमसीक्यू का बस अपना एक लास्ट जो कमिटमेंट रहेगा वो बचेगा। उसके लिए आपको वो Telegram Group ज्वाइन करना है जिसको हमने CMA inter दिसंबर 2024 वालों के लिए बनाया है। अब जो बच्चे नए आए उनके लिए बता दूं, इस वीडियो के अंदर जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उस पर PDF है, उसी PDF में जहां पे आपको नोट्स के लिए स्टेप दिया है, उसी PDF के अंदर आपको Telegram Group कैसे ज्वाइन करना है यह भी उसी PDF के अंदर बताया हुआ है। तो कृपा करेंगे डिस्क्रिप्शन को बहुत शिद्दत से चेक करेंगे, वहां पे नेक्स्ट हम अप-, अपना एमसीक्यू सेशन कब करेंगे वो आपको बताएंगे। और ये वाला जो एमसीक्यू सेशन रहेगा ये हम इंस्टीट्यूट के जो क्वेश्चन बैंक उनने लेटेस्ट क्वेश्चन बैंक रिलीज किए हैं, उस लेटेस्ट क्वेश्चन बैंक से, इंस्टीट्यूट के लेटेस्ट क्वेश्चन बैंक से ही हम एमसीक्यू करेंगे। अब जो चीज इंस्टीट्यूट खुद दे रहा है तो उससे एमसीक्यू बनने की तो प्रबल संभावना रहेगी दोस्तों। तो उसके लिए मैं आपको Telegram Group में जल्द अपडेट करूंगा कि कौन से वक्त हम लाइव आके पूरे के पूरे एमसीक्यू को खत्म करके लेंगे। I hope दोस्तों सारे कम्युनिकेशन क्लियर है, हमारे एफर्ट्स आपको अच्छे लग रहे होंगे। हम कल पूरा इंडस्ट्रियल लॉ खत्म करके लिए, अगर एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं दोस्तों कृपा करके वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल मेन्यू सब्सक्राइब करें दोस्तों। मैं अगली वीडियो में मिलता हूं एमसीक्यू बैंक के साथ। Thank you so much all of you, take care, bye bye.